हेलो एवरीवन, आज हम एक नॉवल डिस्कस करने वाले हैं, उसका नाम है the bluest eye. इसे लिखा था Toni Morrison ने, पब्लिश कराया गया था 1970 में और इसकी सेटिंग रखी गई थी लॉरेन ओहियो में। ओके, तो Toni Morrison एक अफ्रीकन अमेरिकन नॉवलिस्ट है जिन्हें पुलित्जर और नोबेल प्राइज़ मिला था। साथ ही ये ऐसी पहली ब्लैक वुमेन थी जिन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था और इनके वर्क्स में हम रेसिज्म जैसी प्रॉब्लम को देख सकते हैं। ओके, तो इस नॉवल की स्टोरी भी पेकोला नाम की एक ब्लैक अफ्रीकन अमेरिकन गर्ल की ही है, जो कि ईयर 1941 पर बेस्ड है। ओके, तो पेकोला अपने ब्लैक कॉम्प्लेक्शन और मैनरिज्म की वजह से अगली उसको माना जाता है और उसे लगता है कि अगर उसे ब्लू आइज़ मिल जाए तो सब उसको ब्यूटीफुल मानने लगेंगे। उसको धीरे धीरे इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हो जाता है और वो अपनी मेंटल स्टेबिलिटी खो देती है, राइट। तो जो ये ब्लू आइज़ है ये इनकी सोसाइटी में ब्यूटी और वाइटनेस को रिप्रेजेंट करता है। ब्यूटी का ब्लू आइज़ सिंबॉलिक है, राइट। तो अब हम सबसे पहले कैरेक्टर्स देख लेते हैं इस नॉवल के। तो इस नॉवल में टू मेजर फैमिलीज है, McTeer family and Breedlove family. Pecola Breedlove इस नॉवल की प्रोटैगनिस्ट है। इसकी मदर का नाम है पॉलिन ब्रीडलव, फादर है चॉली ब्रीडलव और उसका एक भाई है सैम ब्रीडलव, राइट। और उसके बाद दूसरी फैमिली है मैकटियर फैमिली। तो उस फैमिली में क्लॉडिया मैकटियर है जो कि नाइन ईयर ओल्ड गर्ल है, इस नॉवल की नरेटर है। उसकी एक बहन है फ्रीडा मैकटियर और उसके बाद उनके घर में एक टेनेंट रहने आता है जिसका नाम है हेनरी वॉशिंगटन। और उसके बाद आंट जिमी चौली की आंट है। चौली के पेरेंट्स ने बचपन में ही उसे छोड़ दिया था, उसके बाद आंट जिमी ने ही चौली की देखभाल करी थी, ठीक है। उसके बाद हमें बताया जाता है कि इस नॉवल में एक और ब्लैक फैमिली है जो अपनी लाइट कॉम्प्लेक्शन की वजह से अपने वाइट कल्चर को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था, इसकी वजह से वो अपने आप को सुपीरियर मानती है, राइट। तो इस फैमिली में ऐसी ही एक फैमिली है जिस फैमिली में एक लेडी है जिसका नाम है जेरल्डीन, उसका बेटा है जूनियर, ठीक है। और ऐसी ही एक और गर्ल है मॉरिन पील, तो उसे भी सब ब्यूटीफुल मानते हैं, सब एडोर करते हैं, एडमायर करते हैं और आ, क्योंकि उसका कॉम्प्लेक्शन भी कंपैरेटिवली लाइट है, राइट। उसके बाद है एक स्पिरिचुअलिस्ट सोफेट चर्च, तो ये एक स्पिरिचुअलिस्ट है और एक फ्रॉड भी है, ठीक है। उसके बाद है फिशर्स फैमिली, ये एक वाइट फैमिली है और इनकर इनके घर में आ, पेकोला की मदर पॉलिन ब्रीडलव सर्वेंट का काम करती हैं, ओके। तो उसके बाद अगर narrative technique की बात करें तो मॉरिसन ने इस नॉवल की स्टोरीज को इस सॉरी इस नॉवल की स्टोरी को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है, ओके। तो और हर एक पार्ट को सीजन का नाम नाम दिया है, like autumn, winter, spring and summer. साथ ही मॉरिसन ने टू नरेटर्स का यूज़ किया है। तो पहली नरेटर है Claudia McTeer and second narrator है एक ऑमनीसिएंट नरेटर, ओके।
तो ज़्यादातर जो नॉवल का ज़्यादातर पार्ट है, ज़्यादातर सीन है, वो हमें nine year old girl Claudia MacTeer के पर्सपेक्टिव से ही बताया जाता है, ठीक है। और जो सीन क्लॉडिया ने नहीं देखा वो हमें एक अननोन ओमनिसिएंट नरेटर बताता है जिसको इन सब की पूरी जानकारी है, सब कुछ पता है, ठीक है। अब हम इस नॉवल की summary देख लेते हैं, वो भी सीजन वाइज। तो सबसे पहले ऑटम सीजन के बारे में बताया जाता है। तो इस समय अभी क्लॉडिया एडल्ट है, ठीक है, लेकिन वो आ, अपने बचपन की बातें याद करते हुए हमें स्टोरी बताती है कि जब वो ना नौ साल की थी तब की वो स्टोरी बता रही है कि आ, वो अपनी फैमिली के बारे में बताती है। आ, उसकी फैमिली काफ़ी पुअर फैमिली है, वे लोग एक ओल्ड हाउस में रहते हैं और किस तरीके से पेकोला के अल्कोहलिक फादर ने अपने घर में आग लगा दी थी और जिसकी वजह से पेकोला अब उनके घर में आकर उसको रहना पड़ रहा था, ठीक है। और उसके बाद क्लॉडिया हमें बताती है कि पेकोला हॉलीवुड एक्ट्रेसेस को काफ़ी एडमायर करती है, ठीक है, लेकिन क्लॉडिया को वे पसंद नहीं है और क्लॉडिया को वे डॉल जिनकी ब्लू आइज़ है उनसे भी उसको काफ़ी नफ़रत है, इतनी ज़्यादा नफ़रत है कि वो उन डॉल्स को डिस्ट्रॉय कर देती है, राइट। उसके बाद हमें ओमनिसिएंट नरेटर ब्रीडलव फैमिली के बारे में बताते हैं कि ये एक पुअर फैमिली है। ब्रीडलव फैमिली कौन सी फैमिली है? पेकोला की फैमिली, राइट। तो पेकोला की फैमिली काफ़ी पुअर फैमिली है और इनकी लाइफ लवलेस लाइफ है, फुल ऑफ वायलेंस है इनके घर में और जो पेकोला के पेरेंट्स हैं वो हमेशा आपस में झगड़ा करते रहते हैं और पेकोला को लगता है कि अगर उसको ब्लू आइज़ मिल जाए तो उसके पेरेंट्स में झगड़े नहीं होंगे, ठीक है, और उसको सब ब्यूटीफुल मानने लगेंगे, ठीक है। उसके बाद विंटर सीजन में हमें आ, बताया, क्लॉडिया बताती है कि एक दिन होता है जब पेकोला को ब्लैक बॉयज़ परेशान कर रहे थे, करते हैं, तो क्लॉडिया और उसकी बहन फ्रीडा पेकोला को उन ब्लैक बॉयज़ से बचाते हैं, ठीक है। और यहीं पे हमें मॉरिन पील से भी इंट्रोड्यूस कराया जाता है कि उसे सब ब्यूटीफुल मानते हैं क्योंकि उसका कंपेरेटिवली लाइट कॉम्प्लेक्शन था, ठीक है, इसीलिए सब उसको ब्यूटीफुल मानते हैं। लेकिन जब मॉरिन अपने आप को ब्यूटीफुल बोलती है, जब वो खुद भी अपने आप को क्यूट बताती है, तो क्लॉडिया को गुस्सा आ जाता है और क्लॉडिया का मॉरिन के साथ झगड़ा हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद क्लॉडिया और फ्रीडा जब अपने घर में आते हैं तो देखते हैं कि उनका टेनेंट हेनरी उनके मदर के एब्सेंस में दो प्रोस्टिट्यूट को घर पे ले आया है, ठीक है। उसके बाद हमें ओमनिसिएंट नरेटर बताते हैं कि एक और ऐसी ही ब्लैक फैमिली है, ठीक है, लेकिन वो अपने आप को सुपीरियर मानती है। क्यों? क्योंकि उस फैमिली में, उस फैमिली ने वाइट कल्चर का एक्सेप्ट कर लिया है, ठीक है, और उनका कॉम्प्लेक्शन भी कंपैरेटिवली लाइट है। तो इस फैमिली में है जेरल्डीन नाम की एक लेडी है और उसका बेटा है जूनियर। तो जेरल्डीन अपने आप को सुपीरियर मानती है और पेकोला जैसी ब्लैक पुअर गर्ल को वो निगर बुलाती है, ठीक है, वो उनको डर्टी और लाउड बुलाती है।
अपने बेटे को वो उनके साथ खेलने के लिए मना करती है। वो अपने आप को सुपीरियर समझती है और उसके पास एक कैट है जिससे वो बहुत ज़्यादा प्यार करती है, जो बात उसके बेटे जूनियर को पसंद नहीं है और इसीलिए जूनियर उसकी कैट को मार देता है, लेकिन उसका इल्ज़ाम पेकोला पर लगा देता है और इसकी वजह से जेरल्डीन पेकोला को अपने घर से निकाल देती है, ठीक है। उसके बाद अब स्प्रिंग सीजन में हमें क्लॉडिया बताती है कि हेनरी, उनका टेनेंट जो था हेनरी, उसने फ्रीडा को मोलेस्ट किया था, जिसकी वजह से उसके पेरेंट्स हेनरी को घर से निकाल देते हैं, ठीक है। और उसके बाद फ्रीडा और क्लॉडिया मोटी नहीं होना चाहती, फैट नहीं होना चाहती, तो उनको लगता है कि अगर वो विस्की पियेंगे तो वो मोटी नहीं होंगी। तो उन्हें पता था कि पेकोला के फादर अल्कोहलिक है, तो उन्हें लगता था शायद पेकोला उनको ड्रिंक प्रोवाइड करा सके, तो इसीलिए पेकोला को ढूंढते हुए वे फिशर फैमिली के घर के में जाती है। तो फिशर्स के घर में जा जो है पेकोला की मदर सर्वेंट का काम करती है, राइट। तो वहाँ पर पेकोला एक हॉट लिक्विड, एक हॉट डिश है, तो उस अपने पैर पर वो गिरा देती है, जिसकी वजह से उस हॉट लिक्विड से उसका पैर जल जाता है। लेकिन उसकी माँ पॉलिन ब्रीडलव अपनी ही बेटी पेकोला को उसके बाद डांटने और आ, मारने लगती है कि उसने ये सब मेस कर दिया, सब उसने स्पिल कर दिया, गिरा दिया उस लिक्विड को, ठीक है। उसके बाद हमें ओमनीसिएंट नरेटर ब्रीडलव फैमिली की हिस्ट्री बताते हैं कि जब पॉलिन ब्रीडलव पेकोला की मदर जब यंग गर्ल थी तब वो भी हॉलीवुड एक्ट्रेस को काफ़ी एडमायर करती थी। उसने एक हॉलीवुड एक्ट्रेस की जैसे हेयर स्टाइलिंग भी करवाई थी, ठीक है। वो वाइट कल्चर को एक्सेप्ट करना चाहती थी, लेकिन धीरे धीरे समय के साथ उसने एक्सेप्ट कर लिया कि वो अगली है। वो अपनी बेटी को भी अगली मानती थी और उसके सारे सपने मर गए और वो वाइट फैमिली में वाइट फैमिली के घर पर सर्वेंट का काम करने लग गई, ठीक है। उसके बाद ये ओमनीसिएंट नरेटर हमें चौली ब्रीडलव के बारे में भी बताते हैं कि जब वो छोटा था तब उसके पेरेंट्स ने उसे छोड़ दिया था और उसके बाद उसकी आंट जिमी ने ही उसकी देखभाल करी थी। और जब उसका फर्स्ट सेक्सुअल एनकाउंटर हुआ था तब टू वाइट मैन ने उस वो रुइन कर दिया था और उसमें इंटरफेयर भी किया था, जिसके वजह से चौली को काफ़ी ह्यूमिलिएशन फेस करना पड़ा था, वो ह्यूमिलेट हो गया था। और उसके बाद से उसकी मेंटल स्टेट पर उसका काफ़ी गहरा प्रभाव पड़ा, वो अल्कोहलिक बन गया, काफ़ी वायलेंट बन गया। और उस उसके बाद ओमनीसिएंट नरेटर बताते हैं कि चौली ऐसे ही एक दिन अपने घर आते हैं और अपनी ही बेटी पेकोला का रेप करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें आ, आगे बताते हैं ओमनीसिएंट नरेटर अभी कि एक स्पिरिचुअलिस्ट है सोपेट चर्च, तो उसके पास पेकोला आती है। इसके पास और भी दूसरे लोग अपनी अपनी प्रॉब्लम्स लेकर जाते थे, तो पेकोला आती है और अपनी ब्लू आइज़ के डिज़ायर्स को बताती है कि वो चाहती है उसको ब्लू आइज़ मिल जाए। तो ये जो स्पिरिचुअलिस्ट है ये उसे कुछ मीट देता है और बोलता है कि अगर तुम ये डॉग्स को खिला दो तो तुम्हारी इच्छा पूरी हो जाएगी।
तो लेकिन वो उस मीट पे पॉइजन मिला देता है जिसको खाकर डॉग्स मर जाते हैं। तो अब पेकोला को लगता है लेकिन कि उसने मीट खिला दिया है डॉग्स को, तो अब गॉड ने उसको ब्लू आइज दे दी है, ठीक है। उसके बाद समर सीजन आता है और क्लॉडिया हमें बताती है कि क्लॉडिया और फ्रीडा को पता लगा कि आ, किस तरीके से पेकोला के फादर ने ही पेकोला का रेप किया और अब पेकोला प्रेग्नेंट है और पूरी सोसाइटी चाहती है कि पेकोला का बेबी सरवाइव ना करे, ठीक है। लेकिन क्लॉडिया और फ्रीडा चाहते हैं कि पेकोला का बेबी सरवाइव करे, इसीलिए वो आ, जिस पैसे से बाइसिकल खरीदने वाले थे वो उस पैसे से मैरीगोल्ड सीड खरीदते हैं और उन सीड्स को प्लांट भी करते हैं और गॉड से प्रे करते हैं कि अगर फ्लावर ब्लूम करे, खिले तो पेकोला का बेबी भी सरवाइव करेगा, ठीक है। तो लेकिन ना ही फ्लावर्स ब्लूम करते हैं ना ही पेकोला का बेबी सरवाइव करता है, ठीक है। और उसके बाद हमें पेकोला के बारे में बताया जाता है कि पेकोला अपनी मेंटल स्टेबिलिटी खो चुकी है। उसे लगता है कि सब उसके साथ स्ट्रेंज बिहेवियर इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि उसको ब्लू आइज़ मिल गई है, ठीक है। वो अपने मदर के साथ रहती है, उसके फादर चौली की डेथ हो चुकी है, उसका जो भाई है सैम वो उन्हें छोड़कर जा चुका है। तो अब क्लॉडिया गिल्टी फील करती है कि उसने और उसकी सोसाइटी ने अपने आप को सुपीरियर मानने के लिए, है ना, बेचारी पेकोला जैसी पुअर ब्लैक गर्ल को स्केपगोट बनाया है। उसको लगता है, क्लॉडिया को लगता है कि पेकोला को बलि का बकरा बनाया गया है अपने आप को सुपीरियर मानने के लिए, ठीक है। तो उसके बाद हम ठीक themes देख लेते हैं। तो थीम है colour consciousness, racism and white beauty standard. तो ये तीनों ही आपस में इंटरलिंक्ड है। हम देख सकते हैं कि जो नॉवल के कैरेक्टर्स हैं वो शुरू से ही उनमें कलर कॉन्शियसनेस है। तो कोई अपने रेसिज्म की वजह से अपने आप को सुपीरियर मानता है, कोई इन्फीरियर मानता है और इनकी सोसाइटी ने वाइट ब्यूटी स्टैंडर्ड्स बना दिए हैं, ठीक है। हम देखते हैं कि क्लॉडिया ब्रीडलव जो है वो सॉरी क्लॉडिया मैकटियर ऐसी डॉल से को डिस्ट्रॉय कर देती है जिनकी ब्लू आइज़ है। तो उसे लगता है कि अगर वो ऐसी डॉल्स को एडमायर करे तो इसका मतलब वो अपने आप को इन्फीरियर मान रही है, ठीक है। और वो अपने आप को इन्फीरियर नहीं मानना चाहती थी, इसीलिए ही वो आ, ऐसी हॉलीवुड एक्ट्रेस को भी एडमायर नहीं करती थी और ऐसी डॉल्स को भी हेट करती थी, नफ़रत करती थी जिनकी ब्लू आइज़ है, ठीक है। इसीलिए उसका झगड़ा भी मॉरिन पील के साथ हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पेकोला और पेकोला की मदर हॉलीवुड एक्ट्रेस को काफ़ी एडमायर करती है। पेकोला को लगता है कि अगर उसको ब्लू आइज़ मिल जाए तो उसको सब ब्यूटीफुल मानने लगेंगे। और पॉलिन ब्रीडलव जो है वो अपनी हेयर स्टाइल स्टाइलिंग कराती है हॉलीवुड एक्ट्रेस की जैसे, ठीक है। और उसके बाद हम देखते हैं कि मैकटियर फैमिली का जो टेनेंट था हेनरी, वो ऐसा हेयर ऑयल यूज़ करता है जिससे उसके बाल स्ट्रेट लगे, ठीक है। और फिर जेरल्डीन के बारे में हम देखते हैं कि जेरल्डीन भी अपने आप को सुपीरियर मानती है, वो पेकोला को निगर बुलाती है, डर्टी बुलाती है, ठीक है। और वो वाइट कल्चर को एक्सेप्ट कर चुकी है, उसका कॉम्प्लेक्शन कंपैरेटिवली लाइट है। मॉरिन पील भी अपने आप को ब्यूटीफुल मानती है, उसे सब ब्यूटीफुल मानते हैं क्योंकि उसका कॉम्प्लेक्शन कंपैरेटिवली लाइट है, ठीक है। और फिर दूसरी तरफ हम रीड।